आपने बदली हुई राजनीति की बात की, लेकिन इस देश में ऐसे ऐसे मुद्दों पर राजनीति हुई है। राम के देश में राम पर इतनी राजनीति, अब जब भगवान राम का इतना भव्य मंदिर और उसकी प्राण प्रतिष्ठा होने जा रही है, आपको लगता है कि इसके बाद इस मुद्दे पर हो रही राजनीति कम से कम खत्म हो जाएगी?
मैं मैं देखो, मैं उस वक्त कांग्रेस में था। मुझे याद है कि मैं कई वर्ष पहले, आज 20 साल पूरे हो गए शायद, मैं बालाजी मेहंदीपुर, मुझे मेरा कोई दोस्त ले गया मत्था टिकाने के लिए। मैं आज क्लियर बात, आपने बुलाया इतनी मेहनत से, तो मैं दिल की बात करूंगा।
हम्म।
मैं ये सोच के नहीं गया था कि मैं आपके चरणों में क्यों आया हूँ। बड़ा शक्तिशाली मंदिर है बालाजी मेहंदीपुर, जयपुर के बाद। मैं मत्था टेक रहा था तो मेरी आंखों में आंसू आ गए, मैं रोने लग गया। मेरा दोस्त कहता है यार रो रहे, मैं कोई बात नहीं, आरती चल रही थी। मेरे मन में विचार आया, उस दिन सोनिया गांधी जी ने प्राइम मिनिस्टर बनना था, अब्दुल कलाम के राष्ट्रपति भवन गए थे, पहली बार बता रहा हूँ। मेरा उससे कोई सोनिया गांधी जी से कोई विरोध नहीं है। मेरे लिए प्रथम राष्ट्र है, कांग्रेसी बाद में, सरदार बाद में, पहले मेरा धर्म भारत माँ, मेरी जात वंदे मातरम। मैंने हनुमान जी से एक सवाल किया, मैं कहा हनुमान जी कितनी कुर्बानियों से देश आज़ाद हुआ है, यहाँ की संस्कृति है, यहाँ कृष्ण भगवान है, यहाँ गुरु गोविंद सिंह जी है, यहाँ भोले शंकर है, यहाँ जय श्री राम है, यहाँ विष्णु भगवान है। अब ये इतिहासों को कौन समझे, इस देश की संस्कृति को कौन समझे। हम वंदे मातरम भारत माता की जय बोलने वाले, अब गुड मॉर्निंग गुड नाइट हम नहीं बोल पाएंगे। हे भगवान कृपा करना कि हमारा, हाँ, हमारा जो देश सुरक्षित हाथों में जाए, जो हमारे देश की संस्कृति कल्चर को समझ पाए।
यही कल्चर, यही स्टैंडर्ड और यही स्टेटस अब हमारा हो गया है। हम्म। समझ पाए।
हमारा सोनिया गांधी जी विरोध नहीं था हनुमान जी के चरणों में। तो मैं जैसे आरती खत्म हुई, मैं गाड़ी में बैठा, मुझे वो याद है राम जी की आपने बात शुरुआत की, मैं कहा मेरे दो दोस्त थे, मैं कहा रेडियो लगाओ, रेडियो लगा, उन्होंने रेडियो में आवाज़ आई कि डॉक्टर मनमोहन सिंह हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर होंगे।
हम्म, ठीक है। हम्म।
मैंने वही कहा, मैं कहा हे भगवान हनुमान जी, जितनी देर मेरा जीवन है बम्बों से बचा हुआ, मुझे चलने के लायक रखना, मैं हर महीने आपके चरणों में शनि या मंगल को हाजिरी भरूंगा। भरने लग गया, भरने लग गया तो हनुमान चालीसा पढ़ने लग गया, घर में मंदिर भी बन गया, दर्शनों में चला गया। एक दिन आवाज आई चैनलों के अंदर, अखबारों के अंदर कि राम सेतु तो है ही नहीं। मैं कहा राम सेतु, राम सेतु टूट जाएगा। मैं हनुमान चालीसा पढ़ते पढ़ते इतना मुझे याद है, जय गुरु, गुरु जी के नाम के एक शब्द था, मुझे है गुरु नाम सागर। मैं कहा हनुमान जी, राम जी आपके साथ पॉलिटिक्स नहीं करूंगा, जहां तो राम सेतु टूटने नहीं दूंगा, टूटो ते बम्बों से बचा हुआ शरीर का हिस्सा राम सेतु में आपके चरणों में दे दूंगा, और मैं तुम्हारे मंदिरों में कभी नहीं जाऊंगा, राजनीति नहीं करूंगा। चला गया उन्हीं दोस्तों के साथ। कौन मेरे दोस्त थे? नोएडा के अंदर रेडिसन होटल के मालिक एमबीडी ग्रुप वाले आज नहीं रहे, मल्होत्रा साहब, वो मेरे साथ एक और चले गया।
अच्छा।
वहां राम सेतु 21 तीर्थ स्थानों का जो कुएं होते हैं उनका स्नान करके, समुद्र में स्नान करके कह दिया जिस दिन राम सेतु टूटेगा अपना शरीर का हिस्सा दे दूंगा। तो कृपा उसकी। और एक साल सोया नहीं, कि मौत कैसे आएगी? मौत से तो हमारी पुरानी यारी, राजनीति ने मौत आएगी कैसे?
ऐसे ही थोड़े ना निडर आपको कहा जाता है।
नहीं आए। एक दिन ऐसा आया, सरकार बनी और न्यूज आई कि राम सेतु नहीं टूटे टूटेगा, बोलो जय श्री राम। और मेरी जीवन बच गया। आज अगर मैं जीवन मेरा बचा है, नरेंद्र मोदी जी अगर फैसला ना करते, नितिन गडकरी अगर फैसला ना करते राम सेतु का, तो बिट्टे ने अपना शरीर दे दिया था। अरे जाना तो बम्बो गोलियों से भी था, अगर राम के चरणों में जीवन चले जाता तो और मेरे से इतनी बड़ी क्या होती, पर हो गया, ठीक हो गया। तो सवाल सबसे बड़ा ये है, अगर राम जी के ऊपर कोई पॉलिटिक्स कर दे, इतना कुछ होने के बाद, अप्रिशिएट करने के बाद, अरे मोदी जी कमाल कर दिया आपने। आपको याद होगा जब सर्जिकल ऑपरेशन हुआ, याद है पुलवामा, नरेंद्र मोदी जी कहाँ थे? वाराणसी के अंदर गंगा जी के ऊपर ऐसे स्नान। एक तो सिंघम पिक्चर देखी होगी अजय देवगन, है डुप्लीकेट काम, एक ये ऐसे जब निकले मैं कहा कुछ ना कुछ होगा।
हम्म।
अगले दिन सर्जिकल ऑपरेशन और 500 आतंकवादियों को तबाह करके सवा करके आगे।
तो अभी
इसको कहते हैं हिंदुस्तान का वो महान योद्धा।
बिल्कुल।